चलिए शुरुआत करते हैं। आज अगस्त सीरीज की शुरुआत होगी। आज से पहला कारोबारी सत्र होगा अगस्त सीरीज का और अब देखना होगा कि आज शुरुआत कैसे हो सकती है। बाजार पर रणनीति भी समझेंगे, लेकिन एशियाई बाजारों की बात करें तो इस वक्त संकेत ठीक ठाक ही मिल रहे हैं। आ, कल काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव थे, लेकिन उसके बाद आज हम देख रहे हैं कि थोड़ी रिकवरी यहाँ पर देखने को मिल रही है। GIFT Nifty ऊपर है, चौबीस हज़ार चार सौ सत्तर के पास कारोबार कर रहा है GIFT Nifty. बाकी सारे इंडाइसेस भी हरे निशान में ही है, निकई है हरे निशान में। और यहाँ पर महँगाई के भी आंकड़े आए जापान में, जिसमें कि महँगाई जो थी वहाँ पर कमी देखने को मिली। अगर मंथ ऑन मंथ बात करेंगे तो महँगाई दर टू पॉइंट टू से घटकर टू पॉइंट थ्री से घटकर टू पॉइंट टू हो चुकी है मंथ ऑन मंथ। तो ये एक आंकड़े आए वहाँ पर। और इसके अलावा हम देख रहे हैं कि आ, आ, कोरिया के बाजार भी हरे निशान में हैं, चीन और हांगकांग के बाजार भी इस वक्त हरे निशान में कारोबार कर रहे हैं। हांगकांग के बाजार आज भी दो सौ आठ अंक ऊपर ट्रेड कर रहे हैं। तो एशियाई बाजारों की शुरुआत पॉजिटिव दिखाई दे रही है। वहीं दुनिया भर के संकेतों की बात करें तो अमेरिकी बाजारों में कल हमने देखा कि वापस से मुनाफा वसूली हावी थी। कल बाजार में Dow Jones में एक समय ऐसा भी था कि चालीस हजार के ऊपर इंडेक्स निकला, लेकिन उसके बाद ऊपरी स्तरों से मुनाफा वसूली देखने को मिली। करीब पाँच सौ अंकों की गिरावट ऊपरी स्तरों से Dow Jones में दिखी। S&P 500 और Nasdaq में लाल निशान में क्लोजिंग हुई। टेक शेयरों में कल मुनाफा वसूली हावी थी, जिसके चलते यहाँ पर जो क्लोजिंग हुई वो नेगेटिव हुई। अल्फाबेट और माइक्रोसॉफ्ट जैसे स्टॉक्स दो से तीन परसेंट टूटे। एनवीडिया, मेटा जैसे स्टॉक्स में भी करीब दो परसेंट की गिरावट देखने को मिली। एक और स्टॉक कल एक्शन में था फोर्ड मोटर्स, और यहाँ पर 2008 के बाद सबसे खराब दिन था कंपनी का, सबसे बड़ी गिरावट देखने को मिली। करीब 18 परसेंट स्टॉक टूटा कमजोर नतीजों के चलते। नतीजे जो आए थे वो अनुमान से कमजोर थे और इसी का रिएक्शन स्टॉक में देखने को मिला। लेकिन कल कुछ Sector Churning भी देखने को मिली और एक्सपर्ट्स का कहना है कि जब आप बुल मार्केट के दौर में होते हैं तो कुछ सेक्टर्स ऐसे होते हैं जो कि चलते चलते थक जाते हैं, तो उसके बाद दूसरे सेक्टर्स में हम देखते हैं कि रुझान यहाँ पर देखने को मिलता है, दूसरे सेक्टर्स को मौका मिलता है यहाँ पर। और टेक शेयर्स काफ़ी ज़्यादा चल चुके थे, इस वजह से भी हम देख रहे हैं कि ज़रा ज़रा सी न्यूज़ पर वहाँ पर रिएक्शन भी मिल रहा है और मुनाफा वसूली हावी है। लेकिन ब्रॉडर मार्केट में हम देखेंगे तो इतनी वीकनेस नहीं दिखाई दे रही, क्योंकि वहीं दूसरी तरफ स्मॉल कैप शेयरों में काफ़ी अच्छी बाइंग नजर आ रही है। वहां पर अब हम देख रहे हैं कि कुछ चर्निंग हो रही है और रसल 2000 जो कि वहां का स्मॉल कैप इंडेक्स है, वहां पर कल हमने देखा कि करीब सवा परसेंट की बढ़त देखने को मिली थी। इसके अलावा आ, कल यूएस में जीडीपी के भी आंकड़े आए और दूसरी तिमाही के जो जीडीपी आंकड़े थे वो 2.8 परसेंट की बढ़त वहां पर देखने को मिली, 2.1 परसेंट का अनुमान था। तो काफी अच्छे नंबर्स आए थे जीडीपी के लिहाज से।
आज महँगाई के आंकड़े आएँगे, यानी कि पीसीई पर्सनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, जिसको कि फेड काफ़ी क्लोजली वॉच करता है और आगे फेड की पॉलिसी भी होने वाली जिस पर कि हमारी नजर रहेगी। उसके पहले ये आंकड़ा काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा देखना कि किस तरह के नंबर्स यहाँ पर निकल कर आ रहे हैं। अनुमान ये है कि सालाना आधार पर बात करें तो पीसीई में ढाई परसेंट की बढ़त देखने को मिल सकती है। अब देखना होगा यहाँ पर आंकड़े कैसे रहते हैं। कुल मिलाकर ठीक ठाक ही संकेत अमेरिकी बाजारों से हैं। यूरोप के बाजार भी मिले जुले क्लोजिंग देखने को मिली। फेड पॉलिसी और महँगाई आंकड़ों के पहले हम देख रहे हैं बॉन्ड यील्ड इस वक्त दायरे में है, डॉलर इंडेक्स दायरे में है, सोने में मुनाफा वसूली देखने को मिल रही है और दो हफ्ते के निचले स्तर पर अब गोल्ड कारोबार कर रहा है। और जीडीपी की जो आंकड़े आए हैं अनुमान से बेहतर थे। उसके बाद हमने देखा कि कल कच्चे तेल में भी एक परसेंट की बढ़त देखने को मिली है। तो इस वक्त के संकेत अगर देखें ग्लोबल मार्केट से तो ठीक ठाक संकेत ही दिखाई दे रहे हैं।